श्री बज्रेश्वरी या वज्रेश्वरी माता मंदिर, जिसे कांगड़ा देवी मंदिर के नाम से भी जाना जाता है, उत्तरी भारतीय राज्य हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा शहर में स्थित देवी वज्रेश्वरी को समर्पित 51 शक्तिपीठों में से एक है, जो देवी दुर्गा का एक रूप है। देवी सती ने अपने पिता के यज्ञ में भगवान शिव के सम्मान में खुद को बलिदान कर दिया था। शिव ने उनके शरीर को अपने कंधे पर लिया और तांडव शुरू कर दिया। उन्हें संसार को नष्ट करने से रोकने के लिए भगवान विष्णु ने अपने चक्र से सती के शरीर को 51 भागों में विभाजित कर दिया। इस स्थान पर सती का बायां स्तन गिरा था, जिससे ये शक्तिपीठ बन गया। ज्ञानार्णव तंत्र ने इस शक्तिपीठ का उल्लेख भृगुपुरी शक्तिपीठ के रूप में किया है। बृहद नील तंत्र के अनुसार इस शक्तिपीठ की देवी वज्रेश्वरी है। इस स्थान को गुप्तपुरा कहा जाता था। कहा जाता है कि मूल मंदिर का निर्माण महाभारत के समय पांडवों द्वारा किया गया था। किंवदंती है कि एक दिन पांडवों ने सपने में देवी दुर्गा को देखा, जिसमें उन्होंने उन्हें बताया कि वह नगरकोट गांव में स्थित हैं और यदि वे खुद को सुरक्षित रखना चाहते हैं तो उन्हें उस क्षेत्र में उनके लिए एक मंदिर बनाना चाहिए, अन्यथा वे नष्ट हो जाएंगे। उसी रात उन्होंने नगरकोट गांव में उनके लिए एक भव्य मंदिर बनवाया। 1905 में एक शक्तिशाली भूकंप से मंदिर नष्ट हो गया था और बाद में सरकार द्वारा इसका पुनर्निर्माण किया गया था। मुख्य द्वार के प्रवेश द्वार में एक नगरखाना या ड्रम हाउस है और इसे बेसिन किले के प्रवेश द्वार के समान बनाया गया है। मंदिर भी किले की तरह पत्थर की दीवार से घिरा हुआ है। मुख्य क्षेत्र के अंदर देवी वज्रेश्वरी पिंडी के रूप में विद्यमान है। मंदिर में भैरव का एक छोटा मंदिर भी है। मुख्य मंदिर के सामने ध्यानु भगत की एक मूर्ति भी मौजूद है। अकबर के समय उसने अपना शीश देवी को अर्पित कर दिया था। वर्तमान संरचना में तीन कब्रें हैं, जो अपने आप में अनूठी हैं। जनवरी के दूसरे सप्ताह में आने वाली मकर संक्रांति भी मंदिर में मनाई जाती है।
किंवदंती है कि युद्ध में महिषासुर को मारने के बाद देवी को कुछ चोटें आई थीं। उन चोटों को ठीक करने के लिए नगरकोट में देवी ने अपने शरीर पर मक्खन लगाया था। इस प्रकार इस दिन को चिन्हित करने के लिए देवी की पिंडी को मक्खन से ढक दिया जाता है और मंदिर में एक सप्ताह तक उत्सव मनाया जाता है।